सैल्यूट आपके परिश्रम को, सैल्यूट आपके धैर्य को, सैल्यूट आपकी लगन को, सैल्यूट आपकी जीवटता को।
इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि isro ने chandrayaan 3 की चंद्रमा की सतह पर सफल लैंडिंग कराकर एक नया इतिहास रचा। isro के वैज्ञानिकों के सामर्थ्य को प्रत्येक भारतीय सहित पूरा विश्व सलाम कर रहा है। आज विश्व के ताकतवर देश भी भारत का लोहा मान रहे हैं। 40 दिन की यात्रा करने के बाद 23 अगस्त को chandrayaan 3 का विक्रम लैंडर चंद्रमा की सतह पर पहुंचा। जैसे ही रोवर प्रज्ञान सतह पर उतरा तो isro का मुख्यालय तालियों से गड़गड़ाहट से गूंज उठा। साइंटिस्टों के चेहरे पर तपस्या की सफलता की खुशी देखते बनती है। वहीं हर देशवासी अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा। देश के कोने कोने में ढोल नगाड़े बजने लगे, मिठाइयां बांटी जाने लगी, भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे लगने लगे। इस दौरान ब्रिक्स समिट में PM narendra modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से isro और भारतीयों को बधाई दी। हर किसी ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर isro को बधाई देते हुए स्टेटस और स्टोरीज लगाई। एक तरह से पूरा देश chandrayaan 3 के महायान के अंदर खूब रंगा नजर आया। 26 अगस्त को जैसे ही प्रधानमंत्री ब्रिक्स समिट और ग्रीस देशों की यात्रा के बाद स्वदेश पहुंचे तो उन्होंने सबसे पहले बेंगलोर स्थित isro के मुख्यालय जाकर मून मिशन से जुड़े वैज्ञानिकों से मुलाकात की और उन्हें बधाई दी। उनके लिए स्टैंडिंग ओवेशन कराया और साथ ही वैज्ञानिकों के सामर्थ्य पर जमकर उनकी सराहना की। पीएम ने isro प्रमुख एस सोमनाथ को भी गले लगाया, उनकी पीठ थपथपाई। पीएम ने उनसे मिशन से जुड़ी पूरी प्रोसेस को जाना और इसी दौरान उन्होंने टीम की महिला सहित सभी वैज्ञानिकों के साथ ग्रुप फोटोज भी खिंचवाई। पीएम ने isro में 3 घोषणाएं की हैं और पहली 23 अगस्त को अब हर साल भारत नेशनल स्पेस डे मनाएगा। दूसरा, चांद पर लैंडर जिस जगह उतरा है वहां पर शिव शक्ति पॉइंट कहलाया जाएगा। तीसरी, चांद पर जिस जगह चंद्रयान 2 के पद चिन्ह है उस पॉइंट का नाम तिरंगा होगा।
जिस स्थान पर chandrayaan 3 का MoonLander उतरा है, अब उस पॉइंट शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। 23 अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया, उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान 2 ने अपने पद चिन्ह छोड़े हैं, वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा।
अपने 45 मिनट के भाषण की शुरुआत में पीएम narendra modi की आंखें भर आईं। उन्होंने ये भी कहा कि मून मिशन में कामयाबी मिलने के बाद वो यहां आने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। पीएम narendra modi ने वैज्ञानिकों को देश के भविष्य की दिशा तय करने वाला बताया। modi ने एक नया नारा दिया, जय विज्ञान जय अनुसंधान। बता दें कि इससे पहले पीएम narendra modi बेंगलोर में रोड शो भी किया है।
जल्द से जल्द आपके दर्शन करना चाहता था। आप सबको सैल्यूट करना चाहता था। सैल्यूट आपके परिश्रम को, सैल्यूट आपके धैर्य को, सैल्यूट आपकी लगन को, सैल्यूट आपकी जीवटता को, सैल्यूट आपके जज्बे को। आप देश को जिस ऊंचाई पर लेकर गए हैं, ये कोई साधारण सफलता नहीं है।
ये अनंत अंतरिक्ष में भारत के वैज्ञानिक सामर्थ्य का शंखनाद है। तस्वीर दुनिया को दिखाने का काम भारत ने किया है। आप सभी वैज्ञानिकों ने किया है। आज पूरी दुनिया भारत की साइंटिफिक स्पिरिट का, हमारी टेक्नोलॉजी का और हमारे साइंटिफिक टेम्परामेंट का लोहा मान चुकी है। चंद्रयान महाअभियान सिर्फ भारत की नहीं बल्कि पूरी मानवता की सफलता है। एक समय था जब भारत के पास जरूरी तकनीक नहीं थी, सहयोग भी नहीं था। हमारी गिनती थर्ड वर्ल्ड यानी थर्ड रो में खड़े देशों में होती थी। थर्ड वर्ल्ड थर्ड रो में खड़े हुए लोगों में होती थी। वहां से निकलकर आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना है। आज ट्रेड से लेकर टेक्नोलॉजी तक भारत की गिनती पहली पंक्ति यानी फर्स्ट रो में खड़े देशों में हो रही है। यानी थर्ड रो से फर्स्ट रो तक इस यात्रा में isro.
21वीं सदी का न्यू भारत अब हर क्षेत्र में लीड कर रहा है। स्पेस क्षेत्रों में तो भारत ने परचम लहराया ही और साथ ही डिफेंस सेक्टर, एजुकेशन सेक्टर सहित सभी क्षेत्रों में भारत कई गुना आगे निकल गया है। Bureau report, TNP news.